Rajasthan में लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में शुक्रवार को तेरह सीटों पर वोटिंग हुई। पहले चरण के मुकाबले दूसरे चरण में करीब छह फीसदी ज्यादा वोटिंग दर्ज की गई। वहीं सभी 25 सीटों पर मतदान इकसठ दशमलव छह शून्य फीसदी रहा, जो पिछले चुनाव के मुकाबले पांच दशमलव एक एक फीसदी कम रहा। लेकिन हर एक लोकसभा सीट की वोटिंग कुछ और ही कहानी बयां कर रही है। तो इस पूरे प्रकरण में देखा गया अलग अलग तस्वीरें हमने हर एक बूथ से आपको दिखाई थी कल किस तरीके से वोटिंग के लिए हर पोलिंग बूथ पर व्यवस्था की गई थी और जो मतदान फीसदी है 25 सीटों पर वो इकसठ दशमलव छह शून्य फीसदी रहा, जो कि पिछले चुनाव के मुकाबले पाँच दशमलव एक एक फीसदी कम रहा। लेकिन हर लोकसभा सीट पर वोटिंग की जो कहानियां हैं वो कुछ और ही बयां कर रही हैं। चूंकि चुनाव आयोग की तरफ से भी लगातार लोगों को प्रेरित किया गया था मतदान करने के लिए और सभी जो पार्टियां हैं उनकी तरफ से भी लोगों से अपील की गई थी कि अपने मताधिकार का इस्तेमाल जरूर करें। और हमने आपको हर एक बूथ की तस्वीर भी दिखाई थी किस तरीके से पोलिंग बूथों पर व्यवस्थाएं की गई थी ताकि अगर यहाँ पर मतदाता पहुंचते हैं तो उन्हें किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो सके, इस बात का भी खास ख्याल रखा गया था। हालांकि मौसम की वजह से वोटिंग परसेंटेज पर थोड़ा असर देखने को जरूर मिला।
Rajasthan में लोकसभा चुनाव की 25 सीटों पर वोटिंग हो चुकी है और अब ये चर्चाएं तेज हो गई है कि कहां-कहां पर सीधा मुकाबला है, कहां मामला फंस गया है और कहां पर कांग्रेस और कहां पर भाजपा आसानी से चुनाव जीत रही है। हालांकि अगर देखा जाए तो अभी तक का जो आंकड़ा है उसके हिसाब से चौंसठ पॉइंट पाँच दो प्रतिशत मतदान Rajasthan में हुआ है। अभी भी इसमें इजाफा होने की संभावना है, लेकिन ये पिछली बार की जो वोटिंग थी उससे थोड़ा कम है। पिछली बार का अगर बात करें तो करीब छियासठ पॉइंट एक दो प्रतिशत वोटिंग 2019 में हुई थी। ये इस बार का जो मतदान है वो पिछली बार से कम है, लेकिन 2014 से थोड़ा ज़्यादा है। 2014 में 25 सीटों पर करीब तिरसठ फीसदी मतदान हुआ था। लेकिन सवाल ये है कि इस बार का चुनाव पिछली बार के दो चुनावों से अलग कैसे है। देखिए, दो बार क्लीन स्वीप Rajasthan में bjp कर चुकी है। पच्चीस जीरो, पच्चीस जीरो यानी सारी 25 की 25 सीटें भाजपा लगातार दो बार से जीतने आ रही है और इस बार भी क्लीन स्वीप का उसका दावा है। इस ऐसे में चैलेंज कांग्रेस के लिए सबसे बड़ा ये था कि वो Rajasthan में कैसे खाता खोले। इस बार कांग्रेस ने बहुत अच्छा चुनाव लड़ा है और कम से कम सात आठ सीटें ऐसी हैं जहां पर मामला टफ है। और अगर देखा जाए उन सीटों में, अगर दूसरे चरण की बात करें तो सबसे दिलचस्प चुनाव जो है वो बाड़मेर जैसलमेर में हुआ।
बेहतर फीसदी से ज़्यादा मतदान यहाँ पर हुआ। हालांकि पिछली बार से थोड़ा सा कम है, लेकिन उसके बावजूद इस सीट पर रविंद्र सिंह भाटी और उमेदाराम बेनीवाल जो कांग्रेस के हैं, भाटी निर्दलीय हैं, दोनों के बीच कड़ा संघर्ष है। त्रिकोणीय मुकाबले जैसी स्थिति हमें इस सीट पर नहीं दिखाई दी। कहीं ना कहीं लग रहा था कि भाजपा प्रत्याशी ये मान चुके हैं कि वो मुकाबले में नहीं है और कल चुनाव में वोटिंग के बाद भी वो ज़्यादा एक्टिव नहीं दिखे और यहाँ पर जो भाजपा के सपोर्टर थे उनमें भी निराशा का माहौल था। अगर मैं वोटिंग प्रतिशत की बात करूं तो एक बार आपको सिलसिलेवार ढंग से बता देता हूं कि कहां पर कितना वोट प्रतिशत हुआ है। बाड़मेर में सबसे ज़्यादा करीब तिहत्तर पॉइंट छः आठ, टोंक सवाई माधोपुर में सबसे कम है पचपन पॉइंट चार दो, अजमेर में उनसठ पॉइंट दो दो फीसदी। इस चुनाव की बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं हुई, न भाजपा ने ताकत लगाई न कांग्रेस ने ताकत लगाई। हालांकि सीट पर भाजपा का पलड़ा भारी है। उदयपुर में चौंसठ पॉइंट जीरो एक फीसदी मतदान हुआ है और कोटा में सत्तर पॉइंट आठ दो यानी इकहत्तर फीसदी के आसपास और बढ़ा हुआ वोट प्रतिशत किस ओर जाएगा। चित्तौड़गढ़ में भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी चुनावी मैदान में हैं और सीट पर सड़सठ पॉइंट आठ तीन प्रतिशत मतदान हुआ। ये सीट भी जो है यहाँ भाजपा का पलड़ा भारी बताया जा रहा है। जालोर की बात हम कर चुके हैं, यहाँ पर मतदान प्रतिशत बाकी सीटों के मुकाबले कम रहा है, यहाँ करीब बासठ पॉइंट दो आठ फीसदी मतदान हुआ। जोधपुर में तिरसठ पॉइंट दो जीरो फीसदी मतदान हुआ। झालावाड़ बारह जो एक तरीके से वसुंधरा राजे का गढ़ है, उनके बेटे दुष्यंत सिंह चुनावी मैदान में है। सामने कांग्रेस से प्रमोद भाया जैन की पत्नी उर्मिला भाया जैन इस सीट पर चुनाव लड़ रही, लेकिन चुनाव लड़ती हुई कहीं दिखाई नहीं दी और इस सीट पर भी करीब सिक्सटी नाइन फीसदी मतदान हुआ है। कैमरामैन जसराज के साथ सुशांत पारीक, एनडीटीवी।